हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे स्थित प्रज्ञ, जो हमारे ETHICS वाले पेपर में आता है। स्थित प्रज्ञ का मतलब हो गया जिस व्यक्ति की बुद्धि चित्त स्थिर है, यानी बाहर की कोई भी फीलिंग्स, इमोशंस उसको मूव नहीं कर सकते। उसकी इंटेलिजेंसिया को, उसकी बुद्धि को, उसके डिसीजंस को बाहर के कोई भी इमोशंस, कोई भी फीलिंग्स, कोई भी कंडीशंस आउटसाइड उसको इम्पैक्ट नहीं डाल सकती। हमें हमारे एडमिनिस्ट्रेशन वाले पेपर में ये जवाब देना है। जिस तरह से एक मैं आपको बताना चाहता हूँ, कछुआ अपनी सारी इंद्रियों को समेट लेता है, उसी तरह से स्थिर चित्त, स्थिर बुद्धि या स्थित प्रज्ञ व्यक्ति ने अपने इमोशंस पे इस तरह से काबू पा लिया है कि उसको बाहर की चीज़ें, बाहर की वस्तुएं, बाहर के emotions outside of the body कोई असर नहीं डाल सकते, ना तो अच्छा ही ना ही बुरा ही। दूसरा मीनिंग है कि ऐसा व्यक्ति, ऐसा एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर ना तो सुख में बहुत सुखी, बहुत तो वर्ड लगाना ही नहीं हमको आंसर देते हुए, ना तो सुख में सुखी होता है ना ही दुख में दुखी होता है। वो समभाव से अपना कार्य करता है। हमारा उद्देश्य यहाँ पर है एडमिनिस्ट्रेटिव आंसर लिखने की, तो you have to right, आपको क्या लिखना है जो मैं बोल रहा हूँ उसको समझ लीजिए और उसी को अपने शब्दों में आप रिप्रोड्यूस करके आ सकते हैं कि ऐसा व्यक्ति जो ना तो सुख में सुख महसूस करता है, ना दुख में दुख महसूस करता है, ना ईर्ष्या महसूस करता है, ना अच्छा ना बुरा, दोनों कोई भी चीज ऐसी महसूस नहीं करता। वो उसका स्वयं विवेक, आत्मा में आत्मा समझता है। वो क्या कहता हूं मैं, आत्मा में आत्मा समझता है, अंदर ही उसके सुख है, अंदर ही उसके दुख है। इस विषय को समझते हुए स्थित प्रज्ञ का आंसर आप इस तरह से लिखिएगा। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें Bhunesh Mathur channel. Million thanks.